आप सबीकर मेरे डिफेंस चैनल पे स्वागत हैं तो आज के डिफेंस अप्डेट वीडियो में दो सबसे महत्वपूर्ण अप्डेट सामने आ रही है तो जो वीडियो की पहली अप्डेट है वो एमसे फैटर जेट के ओडर को लेकर आ रही है तो आप सबीको पता होगा कि एमसे फैटर जेट के टोटल 140 युनिट भारतिय वाइस जेना खरीदने वाली थी जिनमें जो एमसे मार्क वन होगा उसके 40 युनिट और एमसे मार्क टू के 100 युनिट भारतिय वाइस जेना खरीदने वाली थी पर यह फिलाल एसी रिपर्ट सामने आ रही है कि जो एमसे फ 30 mk fighter jet को operate कर रही है कि वजह से जो पूरानी सुकव 30 mk fighter jet है उनको नए एंजिन की सक्थ जरूरत है इसको लेकर भी एक पहुती बड़ी अप्डेट सामने आ रही है तो इन दोनों ही अप्डेट के बारे में वन डीटल से discussion करने वाला हूँ तो अगर आप मेरे डिफेंज चैन हो ताप अपना question comment section में जरूर लिखेगा जिसका answer में अपने आने वाले वीडियो में दे दूंगा तो आज की डिफेंज अप्डेट वीडियो को शुरू करते हैं अब सभी को पता है कि एम से fighter jet program भारतिय वाइस जेना के लिए कितने ज़्यादा महत्वपून है क्योंकि य एम से fighter jet को लेकर भारतिय वाइस जेना का यौख प्लान है कि जो एम से mark 1 होंगे उसके 40 unit और जो एम से mark 2 होगे उसके 100 unit पारतिय वाइस जेना में शैमिल के जाएगे पर जो एम से mark 2 project है वो totally depend करता है उसके 110 kN के engine के उपर तो यह engine अपने timeline के हिसाब से बन जाता है तो जो प्रोजेक्ट है वह भी अपने timeline के हिसाब से चलता रहेगा पर अगर एम से mark 2 के engine development में डेरी हुई तो एम से mark 2 project में भी directly डेरी होने वाली है तो इसे के चलते ऐसे report सामने आ रही है कि भारतिय वाइस जो एम से mark 1 है उसके ज्यादा नंबर में order दे सकती है तो totally जो एम से fighter jet क SPV model के under बनाय जाएगा जिसके तहर जो private company है उनको भी मुका दिया जाएगा पर अगर एम से fighter jet के एक बड़ा order नहीं मिलता है तब तक private sector को भी कोई बड़ा फायदा नहीं होगा तो भी फिलाल एम से fighter jet को लेकर ऐसी report समने आई है कि जो पहले initial mark 1 के 40 order ही दिये जाने वाले थ जाकर 60 अतिरिक और भी दिये जा सकते है जिसकी वज़े से जो एम से माक वन है उसके 100 यूनिट पार्दे वाई से नहीं मिलता हो इसके अलवा बात करें तो एम से माक 2 के लिए कौन सा पार्टर सेलेक्ट किया जाता है उसके उपर भी डिपेंड करता है कि कितने जल्दी fighter jet क एंजिन बन के तयार होने वाला है क्योंकि अमेरिकी कांपनियों का बहुत ही अच्छा घसा एक्सपेरियंस है फिप जनेशन फाटर जट के एंजिन के साथ भी इसके अलवा बात करें तो जो ब्रिटिन के कमनी रोस्रों है उन्होंने फिप जनेशन का एंजिन तो नहीं बन तो जो ब्रिटिन है वो एक सिक्स जनेशन का एंजिन डेवलोप तो कर रहा है पर अभी तक वो एंजिन डेवलोप नहीं हो पाया है इसके अलवा जो फ्रांस है वो भी सिक्स जनेशन के प्रोग्रम में जुड़ा हुआ है जिसकी वजह से वो सिक्स जनेशन के एंजिनों को develop तो कर रहा है पर उनके पास उतना ज़्यादा experience भी नहीं है क्योंकि उन्हों ने 4 generation से सिधा 6 generation के उपर switch किया है और इसके अलवा अमेरिका के बारे में बात करें तो अमेरिका ने step by step 4 generation 5 generation और 6 generation के उपर भी काम किया है तो एक तरह से बात करें तो अमेरिकी कमने के पास अच्छा कासा experience भी है पर अमेरिका के साथ सबसे बड़ी दिक्कत तो यह है कि अमेरिका पूरी तरह से टेक्नली ट्रांसफर भी नहीं करेगा इसके अलावा जो आई पी राइट है वह भारत को नहीं इसके अलावा जो एमसे के लिए अमेरिका एंजिन डिवलॉप करना चाहता है वह GEK-4 ANA6 एंजिन के बेस के उपर है बले ही अमेरिका कुछ न कुछ करके GEK-4 ANA6 एंजिन को 110 क्लिटन वाला एंजिन बना देखा और उसके करेक्टर तो 4 जनरेशन वाले ही रहेंगे बले ही ज्यादा amount में वो thrush को produce कर सके तो एक fourth generation के engine और एक six generation के engine में जमीन आस्मान का फरक होता है उसके character में तो overall बात करें तो जो AMC Mark 2 है उसका future उसके partner के उपर depend करता है कि भारत chat engine manufacturing के लिए किस partner को select करेगा इसके अलावा बात करें तो अगर भारत अमेरिका को select करता है तो AMC Mark 2 के लिए engine बहुत ही जल बन जाएगा इसके अलावा किसी अन्य पार्टनर के साथ जाता है जैसे कि Britain और France तो engine के लिए थोड़ा time और भी लग सकता है पर अगर भारत को technology transfer और IP right लेने है तो भारत को definitely England के साथ यानि कि Britain के साथ जाना चाहिए तो बारत AMC Mark 2 के लिए किसी भी partner को select करें पर AMC Mark 2 प्रोजेक्ट अपने timeline के हिसाब से चलना चाहिए तब जाके भारते वाईशेना को इस fighter jet का technological advantage मिल सकता है पर अगर AMC Mark 2 के साथ भी AMC Mark 1 जैसी ही देरी होती है तो इसकी जो technological advantage है वो भारते वाईशेना को मिल नहीं पाए गया है इसके अलावा तब तक हमारा दुश्मेंदी 6 generation fighter jet के उपर भी switch हो सकता है अब हम वीडियो की next update के बारे में discussion कर लेते हैं जोकर सुकोई 30M के fighter jet को लेकर आ रही है तो आप सभी को पता होगा कि अभी फिलाल पारते वाईशेना 260 ऐसे सुकोई 30M के heavy category के fighter jet को operate कर रही है तो जो सुकोई 30M के fighter jet है वो भारते वाईशेना के लिए backbone की तरह काम कर रहा है पारते वाईशेना में सबसे पहले जो initial batch के सुकोई 30M के शामिल हुए थे उनको नए engine के सब्सक्राइब जरूरते जिसको लेकर HL और पारते वाईशेना के भी discussion चालू है 240 engine को लेकर पारते वाईशेना और HL के भी discussion चालू है जिनको जो initial batch के सुकोई 30M के फैटर जट है उनमें लगा जाएगा और जो यह engine है वो भारत में ही निरमित किये जाएंगे इसके अलावा बात करें तो इन सबी ही engine की जो maintenance और ओल हॉलिंग है उनको भी भारत में किये जाएगा तो एक तरसी बात करें तो रश्या यूकरिन वर्क की वज़े से जो सुकोई 30M के की spare supply है उसमें भी बाता आई थी पर भी फिलल भारत नहीं चाता है जो रश्या यूकरिन वर्क की वज़े से spare part supply में problem आ रही है वो आगी जाके भी आए तो ऐसा भारत नहीं चाता है जिसकी वज़े से जो ये नए इंजिनों को बनाया जाएगा उसकी spare part भी बारत में ही बनेंगे जिसकी वज़े से भारते वाईशेना को एक बड़ा problem फेस ना करना पड़े इसके अलावा बात करें तो ऐसी रिपर्ट सामने आ रहे है कि इस टेल के उपर इस साल के अंतक कोई बड़ा फैसला आ सकता है इसके अलावा मेरे विवर के दार एक बहुती बड़ा important question पूछा गया था कि जो सुपर सुकोई अपग्रेडेशन होने वाला है और A841 एंजिनों को सुकोई 30MK में इंस्टल किया जाने वाला था पर बाद में यह प्लान चेंज कर दिया गया और जो पुराने A831 एंजिन है उनको ही रहने दिया गया है तो यह क्या एंजिन sufficient power provide करवा पाएंगे या नहीं करवा पाएंगे जो सुकोई 30MK में पुराना A831 एंजिन लगा हुआ है वह एंजिन भी capable है कि सुकोई सुकोई में जितने भी अपग्रेड होंगे उनको sufficient power provide करवाने में तो सुपर सुकोई अपग्रेडेशन बाद भी जो A831 एंजिन है उसकी वज़े से चिबी तोर पर ऐसा नहीं लगेगा कि जो सुकोई 30MK अफेटेट है वह सुपर सुकोई अपग्रेडेशन के बाद A831 एंजिन के साथ अंडर पावर लगे इसके अलावा बात करें तो अभी फिलाल सुकोई अपग्रेडेशन प्रोग्राम अपने जोरो शोरो से काम चालू है प्लेइ सब्सक्रामी चैनल and thank you for watching